Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे OPEC+ countries की, जो कि October 2022 से जो अपनी Oil Production है उसको एक लाख barrel per day से घटाएंगे। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई ये Production क्यों घटाई जा रही है और क्या इससे आने वाले टाइम में ऑयल के प्राइसेस बढ़ सकते हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम दुनिया भर के Oil Dynamics की बात करें तो आज की डेट में यानी कि 2022 के एस्टिमेट्स के हिसाब से लगभग 100.12 मिलियन barrels per day का ऑयल प्रोड्यूस किया जाता है दुनिया भर में। अगर हम लीटर में करेंगे तो एक बैरल में 159 लीटर्स के आसपास होते हैं, तो हम ये बोल सकते हैं कि 15,900 मिलियन लीटर का जो ऑयल है वो दुनिया भर में प्रोड्यूस किया जाता है। इसमें से जो OPEC Countries की Production है, OPEC आप जानते होंगे ये 13 कंट्रीज का एक ग्रुप है जिसमें कि Algeria, Angola, Congo, Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arabia, UAE और वेनेजुएला आते हैं। तो ये मिलकर के 33.97 मिलियन barrel per day का ऑयल प्रोड्यूस करते हैं। इसके अलावा जो नॉन OPEC Countries हैं जिसमें कि यूएस आता है, Russia आता है और दूसरे कंट्रीज आते हैं, ये 66.15 मिलियन barrel per day का ऑयल प्रोड्यूस करते हैं। इसके अलावा एक और ग्रुप के बारे में आपने सुना होगा OPEC+। OPEC+ में ये OPEC के 13 देश आते हैं। इसके अलावा 10 और देश आते हैं जो कि ऑयल को काफी मात्रा में एक्सपोर्ट करते हैं। इसमें Azerbaijan, Baijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan और सूडान आपको दिखेंगे। तो ये 23 कंट्री मिलके दुनिया भर का लगभग 55% जो क्रूड ऑयल है वो प्रोड्यूस करते हैं। अगर हम दुनिया भर में बात करें कि भाई सबसे ज्यादा ऑयल प्रोड्यूस करने वाले कंट्रीज कौन से हैं, तो 2021 के डेटा के हिसाब से यूएस दुनिया भर में सबसे ज्यादा ऑयल प्रोड्यूस करता है। लगभग 12 मिलियन barrel per day का ऑयल ये प्रोड्यूस करते हैं। Russia दूसरे नंबर पे, सऊदी अरेबिया तीसरे नंबर पे। हालांकि लेटेस्ट डेटा के हिसाब से सऊदी अरेबिया दूसरे नंबर पे, Russia तीसरे नंबर पे है। दोनों का ही जो ऑयल है 9 से 10 मिलियन barrel per day के आसपास रहता है। फिर आपको कनाडा, इराक, चाइना, ईरान वगैरह दिखेंगे। इसी लिस्ट में आपको 24वें नंबर पे इंडिया दिखेगा। अगर आपको नहीं पता तो इंडिया में भी लगभग 0.6 मिलियन barrel per day का ऑयल प्रोड्यूस किया जाता है। और इसमें जो मेजर कंपनीज हैं वो ओएनजीसी आपको दिखेगी। इसके अलावा ऑयल इंडिया, कुछ प्राइवेट कंपनीज भी हैं, रिलायंस हो गई, वेदांता की केन इंडिया हो गई। तो ये कंपनीज इंडिया में ऑयल प्रोड्यूस करते हैं। और अगर हम कंजम्पशन वाइज देखेंगे तो सबसे ज्यादा कंज्यूम किया जाता है ऑयल यूएस में, लगभग 20 मिलियन barrel per day के आसपास यहाँ पे कंज्यूम किया जाता है। दूसरे नंबर पे आपको चाइना दिखेगा, 14 मिलियन barrel per day ये कंज्यूम करते हैं। और तीसरे नंबर पे आपको भारत दिखेगा, लगभग 5 मिलियन barrel per day का जो ऑयल है भारत में कंज्यूम किया जाता है, जिसमें से 0.6 मिलियन के आसपास हम खुद से प्रोड्यूस करते हैं और बाकी का हम इंपोर्ट करते हैं।
और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की तो OPEC यानी कि Organization of Petroleum Exporting Countries और जो इनके अलाइज यानी कि जो OPEC+ countries हैं, इनकी कल मीटिंग थी और इन्होंने इस मीटिंग में डिसाइड किया है कि October 2022 से ये जो अपने क्रूड ऑयल की Production है उसको घटाएँगे। तो कितना घटाएँगे? तो ये कुल मिलाकर के एक लाख barrel per day से October 2022 से अपनी Production घटाएँगे। और इंटरेस्टिंगली इन्होंने जब पिछली मीटिंग थी तो सितंबर 2022 से इन्होंने एक लाख barrel per day से अपनी Production बढ़ाने का अग्रीमेंट किया था। तो अब October से वापस ये एक लाख barrel per day से घटा देंगे तो हम वापस अगस्त के लेवल पे आ जाएँगे October से। और इनकी नेक्स्ट जो मीटिंग है वो फिफ्थ October को है। हालाँकि इन्होंने बोला है कि उससे पहले अगर जरूरत हुई बेस्ड ऑन कैसे सिचुएशन रहती है तो ये अपनी Production को उससे पहले भी यानी कि मीटिंग से पहले भी एडजस्ट करने के लिए रेडी हैं। और क्यों Production घटाई जा रही है उसके पीछे का रीजन है कि जून से आपने देखा होगा कि जून के आस जून के आसपास 120 डॉलर के आसपास जो क्रूड ऑयल था वो अब घट करके पिचानवे डॉलर के आसपास आ गया। इसमें 25 परसेंट की कमी देखी गई है। और मार्च में तो ये मल्टी ईयर हाई पे भी पहुँच गया था, लगभग 140 डॉलर के आसपास भी इसने एक बार के लिए 8 मार्च के आसपास को टच किया था। तो जो इन्होंने डिसाइड किया है Production घटाने का, ये मोर ऑफ सिंबॉलिक है क्योंकि ये सिर्फ 0.1 परसेंट है। आपने पिछले पेज में जैसे हमने डिस्कस किया कि एक हंड्रेड मिलियन barrel per day की Production की जाती है, उसमें से अगर एक लाख बैरल कम किया जा रहा है तो सिर्फ 0.1 परसेंट होता है ग्लोबल डिमांड का। लेकिन इंटरेस्टिंगली ये पहला कट है पिछले एक साल से भी ज्यादा में, जबकि जो OPEC+ countries हैं इन्होंने Production घटाने का डिसीजन लिया है। पिछले एक साल और उससे ज्यादा से लगातार बढ़ा रहे थे। उससे पहले जब कोविड नाइनटीन पेंडेमिक आया था, ऑयल के प्राइसेस गिरे थे, तो इन्होंने अपनी Production को घटाया था ताकि प्राइसेस को थोड़ा बढ़ाया जा सके। बट लेकिन पिछले एक साल से लगातार ये Production बढ़ा रहे थे ताकि Oil prices को कंट्रोल किया जा सके। बट अब इन्होंने डिसाइड किया है कि Production को एक बार फिर से घटाएँगे। और इसके पीछे का रीजन यही है कि एक तो जो ऑयल के प्राइसेस वो बहुत घट चुके हैं और दूसरा भी जो इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाले हैं यूएस में, दुनिया भर में, और जो चाइना में जो इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो डाउन लग रहा है, लॉकडाउन चल रहा है कोविड की वजह से, इस वजह से उम्मीद है कि ऑयल की डिमांड कम होगी, तो इससे प्राइसेस क्रैश ना हो जाएँ, इसलिए ये कंट्रीज ने डिसाइड किया है कि Production को घटाएँगे ताकि प्राइसेस को स्टेबलाइज किया जा सके। और इसके अलावा ये भी उम्मीद की जा रही थी कि जो ईरान के और यूएस की जो डील है वो हो जाएगी, और अगर वो हो जाती है तो ईरान की जो एक मिलियन barrel per day की जो सप्लाई है वो मार्केट में आएगी, उससे ओवरऑल प्राइसेस कम हो सकते हैं। तो इन सब वजहों से ये डर था कि ऑयल के प्राइसेस बहुत ज्यादा कम ना हो जाएँ, तो इन्होंने डिसाइड किया है कि ये Production को घटाएँगे। इस वजह से कल एक बार के लिए चार परसेंट के आसपास जो ऑयल के प्राइसेस हैं बड़े बड़े भी थे, 92 डॉलर के आसपास पहुँच चुके थे, जो कि बढ़ करके पचानवे से ऊपर पहुँच गए हैं। हालाँकि आज इसमें थोड़ी सी कमी देखी जा रही है इस मीटिंग के बाद से। अब लेटेस्ट जब मैंने स्क्रीनशॉट लिया है तो 95.293 डॉलर पे ये ट्रेड कर रहे थे।
और अब अगर बात की जाए कि भाई यहाँ से ऑयल के प्राइसेस क्या हो सकते हैं, तो ऑयल के प्राइसेस डेफिनेटली यहाँ से बढ़ सकते हैं। उसका रीज़न एक तो है कि जो चाइना का लॉकडाउन था जो कि इन्होंने शेंजन हब में लगाया था, उसको ये थोड़ा सा लूज कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पे जो नया वायरस आया था वो स्टेबलाइज होता हुआ दिख रहा है। हालाँकि इन्होंने बोला है कि ये हाई विजिलेंस पे रहेंगे, लेकिन थोड़े बहुत रेस्ट्रिक्शंस को कम किया जा रहा है। इससे जो ऑयल की कंजप्शन है बढ़ सकती है। इसके अलावा जो जो न्यूक्लियर डील थी ईरान के साथ यूएस की, वो अभी थोड़ी खतरे में पड़ गई है क्योंकि ईरान चाहता है कि जो उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो रही है यूएन के द्वारा न्यूक्लियर उनकी एक्टिविटीज के ऊपर, उसको रोक दिया जाए, लेकिन उसको यूएस ने मना कर दिया है। तो हो सकता है कि ये जो डील एक्सपेक्ट की जा रही थी कि ईरान की सप्लाई मार्केट में आएगी, ये थोड़ा सा और भी डिले हो सकती है। और इसके अलावा Russia इस टाइम पे जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनके साथ पूरा पंगा ले रहा है। इन्होंने बोला है कि नॉर्ड स्ट्रीम वन जो पाइपलाइन है जहाँ से गैस सप्लाई की जाती है उसमें प्रॉब्लम आ गई है, तो अभी के लिए ये जो गैस सप्लाई है वो उसको इनडेफिनेट पीरियड के लिए रोक रहे हैं। इससे पहले इन्होंने बोला था कि मेंटेनेंस के लिए थोड़े टाइम के लिए रोकी जाएगी, बट अब इन्होंने बोला है कि उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई है और आ, दुनिया भर ने इनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाए रखी हैं, तो कुछ इनको पार्ट्स चाहिए होते हैं उसको फिक्स करने के लिए जो कि ये ले नहीं पा रहे हैं, तो इनडेफिनेट टाइम के लिए गैस की Production को रोक रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि जो गैस से पावर जनरेट की जाती थी वो ऑयल पे शिफ्ट हो रही है, तो ऑयल के प्राइसेस इस वजह से भी बढ़ सकते हैं। तो आने वाले टाइम में खतरा है कि एक बार के लिए ऑयल के प्राइसेस बढ़ते हैं। तो फिर देखना होगा कि पांच October को जब OPEC+ की नेक्स्ट मीटिंग है या इससे पहले क्या Production को वापस से बढ़ाया जाता है या नहीं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.